प्रजापिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के तत्वाधान में बघेरा स्थित आनंद सरोवर में आज़ादी के 75वें आज़ादी के अमृत महोत्सव के स्वर्णिम भारत की ओर अभियान के अंतर्गत किसान सम्मेलन का आयोजन किया गया।
प्रजापिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय के तत्वाधान में दुर्ग के बघेरा स्थित आनंद सरोवर सभागार में पचहत्तरवें आज़ादी के अमृत महोत्सव से स्वर्णिम भारत की ओर अभियान के अंतर्गत किसान सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसका विषय था समृद्ध भारत की शान, आत्मनिर्भर किसान। आयोजन में मुख्य रूप से अध्यक्ष छत्तीसगढ़ वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन और विधायक अरुण वोरा, एस के सिंह, डॉक्टर सोनल दानी, ब्रह्म कुमार देवराज भाई, आई के वर्मा, जीवनलाल वर्मा आदि आगंतुक अतिथियों का स्वागत करने के बाद ब्रह्म कुमारी रीटा बहन ने अपने उद्बोधन में बताया कि वर्तमान समय थोड़े से प्रलोभन के कारण कृषक जो रासायनिक खेती करते हैं, जिसके कारण स्वयं व अन्य के स्वास्थ्य पर व प्रकृति के वातावरण पर दूषित प्रभाव होता है। इसके फलस्वरूप अनेक बीमारियाँ पैदा हो रही हैं। इस अवसर पर विधायक वोरा ने अपने विचार व्यक्त करते हुए बताया कि आज बहुत खुशी की बात है, हम उन अन्य नेताओं के बीच बैठे हैं जिनके कारण हम व हमारा शरीर गतिमान है। हमारा देश कृषि प्रधान देश है, जहां 70 से 80 प्रतिशत हिस्सा कृषि के कार्य में संलग्न है। छत्तीसगढ़ में भी कृषि के कार्य में 70 से 80 प्रतिशत किसान भाई बहनों का ही योगदान है। जैविक खेती के साथ साथ यौगिक खेती की बात जो बहनों ने बताई है वह अत्यंत महत्वपूर्ण है। विचारों की शुद्धि का प्रभाव प्रकृति पर पड़ता है। यह बहुत मूल्यवान बातें हैं जिसके लिए मन को शक्तिशाली बनाना है। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।